Welcome to my channel Literature And Life. दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल लिटरेचर और लाइफ पर स्वागत है। आज हम इस वीडियो के अंदर Rabibdranath Tagore, जो कि एक इंडियन पोइट इन इंग्लिश हैं, उनके द्वारा लिखी गई poem Song 36 From Gitanjali के बारे में डिस्कशन करेंगे, एनालिसिस करेंगे। इससे पहले कि हम लोग पोइम के बारे में कुछ जानें, उससे पहले हम लोग एक ब्रीफ सा ओवरव्यू पोइट के बारे में ले लेते हैं कि Rabibdranath Tagore कैसे पोइट थे, उनकी क्या अचीवमेंट्स थी। Rabindranath Tagore was a poet, वो एक पोइट भी थे, प्ले राइट, नाटककार भी थे, नॉवलिस्ट, उपन्यासकार भी थे, पेंटर, चित्रकार भी थे, एंड म्यूजिशियन और संगीतकार भी थे, यानी कि मल्टी टैलेंटेड पर्सनैलिटी थे Rabindranath Tagore. <clears throat> He won the Nobel Prize for Literature in 1913. 1913 में वो भारत के पहले लिटरेचर के लिए, साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए जाने वाले लेखक बने थे। The poem has been taken from his collection Gitanjali, और ये पोइम उनकी एक कविता के संग्रह किताब जिसका नाम की गीतांजलि, और इसी किताब के लिए उनको नोबेल प्राइज़ भी दिया गया था, उसी में से ये पोइम जो है वो ली गई है। और इस पोइम में पोइट क्या करते हैं, and is a prayer to the Almighty to make him strong enough to serve others and accept joys and sorrows in the same way. तो इस पोइम के अंदर पोइट ने भगवान से बहुत सारी ताकतों के लिए प्रार्थना की है। और पोइट हम लोगों से डिफरेंट है, क्यों? क्योंकि जब हम लोग प्रार्थना करते हैं, हम लोग अक्सर केवल अपने लिए ही चीज़ों को मांगते हैं, बट इस पोइम के अंदर पोइट ने जिन चीज़ों की प्रार्थना, जिन स्ट्रेंथ्स की प्रार्थना अपने लिए की है, उन्हीं चीज़ों की डिमांड वो पूरी दुनिया के लिए भी करते हैं। The poem has been taken from Gitanjali, which means an offering of songs. ये पोइम जो है उनकी गीतांजलि संग्रह में से ली गई है, और गीतांजलि का मतलब है किसी को पोइट्री के ज़रिए प्रार्थना करना या किसी को रिस्पेक्ट देना। These are written in Bengali language and have been translated in English titled a collection of prose translation. और ये बंगाली लैंग्वेज में लिखी गई थी और बाद में इसको इंग्लिश ट्रांसलेशन में, इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया है। और इस कलेक्शन का नाम रखा गया है जिससे बंगाली से इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया है, collection of prose translation. This poem is a song, neither prose nor verse. ये पोइम एक सॉन्ग की तरीके से है जो कि ना तो पूरे तरीके से कविता है ना ही पूरे तरीके से निबंध है। तो let's start with today's topic. Topic है Rabindranath Tagore's song 36 from Gitanjali. तो let's start with the poem now. This is my prayer to thee my Lord, strike strike at the root of penury in my heart, give me the strength lightly to bear joys and sorrows. तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि इस पोइम के अंदर पोइट ने भगवान से अलग-अलग ताकतों के लिए प्रार्थना की है। तो इस पहले पैराग्राफ के अंदर जो पोइट है वो भगवान से किन चीज़ों के लिए प्रार्थना करता है वो हम लोग अब पढ़ेंगे। The present poem song 36 from Gitanjali has been written by Rabindranath Tagore, one of the famous poet, novelist and a freedom fighter. His famous book includes Gitanjali, for he which he was also awarded the Nobel Prize. तो ये पोइम Rabibdranath Tagore के द्वारा लिखी गई है, जो कि एक कवि भी थे, उपन्यासकार भी थे और भारत की आज़ादी में इन्होंने एक योगदान भी डाला था और उनको इसी कविता के संग्रह के लिए नोबेल प्राइज से पुरस्कृत भी किया गया था। Most of his works deal with love and universal brotherhood. और उन्होंने ज़्यादातर किस विषय के ऊपर कविता लिखी? उन्होंने ज़्यादातर सामाजिक भाईचारे को बढ़ाने के ऊपर, आपस में प्यार को बढ़ाने के ऊपर और दुनिया में किसी प्रकार के भी भेदभाव, किसी प्रकार की भी ऊंच नीच और किसी प्रकार की भी नफरत और बुरी भावनाओं को मिटाने के लिए ही उन्होंने अपनी ज़्यादातर पोइम में इन विषयों के ऊपर ही कविताएँ लिखी हैं। Like all his poems, this poem also deals with the idea of love and universal brotherhood. He prays to the God to give him strength to do many things in life. और जैसे कि उसकी बाकी कविताओं में भी प्यार और सामाजिक भाईचारे को बढ़ाने का विषय जो है वो ज़्यादातर कॉमन रहा है, उसी प्रकार से इस पोइम के अंदर भी पोइट ने उसी विषय को लेकर जो कविता की रचना की है। उसके साथ साथ पोइट ने इस पोइम के अंदर बहुत सारी चीज़ों को भगवान से प्रार्थना करके अपने लिए मांगा है और अपने साथ साथ वो उन चीज़ों को दुनिया के हर एक इंसान के लिए भी मांग रहा है। और यहीं पे पोइट हम लोगों से डिफरेंट हो जाता है। अक्सर हम लोग केवल अपने लिए ही चीज़ें मांगते हैं। हम लोग चाहते हैं कि मेरे पास ये चीज़ हो, दूसरों के पास वो चीज़ ना हो। बट पोइट चाहता है कि जो गुण, जो ताकत वो भगवान से मांग रहा है, वो ना केवल उसको पास हो, बल्कि वो दुनिया के हर एक इंसान के पास हो। In the first stanza, in the first stanza of the poem, the poet prays to God to remove narrow thinking from his heart. तो पहले स्टेंजा में वो किन चीज़ों के लिए प्रार्थना कर रहा है? तो सबसे पहले वो भगवान से इस चीज़ के लिए प्रार्थना कर रहा है कि उसके अंदर से भगवान जो है वो छोटी सोच, गलत सोच और गंदी सोच को बिल्कुल ख़त्म कर दे। किसी के लिए भी उसके दिल में किसी प्रकार की बुरी भावना ना हो। He wants that his heart should be clear from all types of bad thoughts and ill will against anyone. वो चाहता है कि उसके दिल में किसी के लिए भी किसी प्रकार का बुरा विचार या किसी प्रकार की बुरी भावनाएँ, बुरी भावनाएँ जैसे जेलसी, ईगो, प्राइड, ऐसी भावनाएँ उसके अंदर किसी के लिए भी ना हो। In other words, he wants that his heart should be full of goodness and noble thoughts. और दूसरे शब्दों में अगर हम लोग ये कहें कि वो ये चाहता है कि उसके दिल के अंदर, उसकी आत्मा के अंदर केवल अच्छी भावनाएँ, अच्छी सोच ही रह जाए और बुरी भावनाएँ और बुरी सोच उसके अंदर से बिल्कुल ख़त्म कर दे, और इसी चीज़ के लिए वो भगवान से प्रार्थना कर रहा है। The poet prays to God to strike at and remove spiritual penury from his heart. Penury जड़। तो पोइट यहाँ पे दुनियावी से ज़्यादा आध्यात्मिक गरीबी की बात कर रहा है, आध्यात्मिक बुराइयों की बात कर रहा है। तो पोइट चाहता है कि भगवान उसके दिल की गहराइयों के ऊपर चोट दे और उसके दिल के अंदर जितनी भी बुराइयाँ हैं उनको ख़त्म करके आध्यात्म आध्यात्मिक तौर पे उसको एक स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी बनाए, यानी कि वो एक साफ दिल, साफ आत्मा और साफ मन वाला इंसान बनना चाहता है। He is not talking about any material poverty है। यहाँ पे वो पैसे की गरीबी की बात नहीं कर रहा है। In fact he wants to remove spiritual weakness from root of his heart. यहाँ पे वो हमारे आध्यात्मिक गरीबी, आध्यात्मिक कमज़ोरी या मानसिक कमज़ोरी या ये कह सकते हैं कि जो छोटी सोच की कमज़ोरी हमारे अंदर है, होती है, उस कमज़ोरी को दूर करने की बात कर रहा है। और वो चाहता है कि भगवान उस कमज़ोरी को उसके दिल से एकदम जड़ से ख़त्म कर दे। He has also used metamorphical language. Metamorphical language वो होता है जहाँ पे हम लोग दो ऐसी चीज़ों की तुलना करें जो दूर दूर तक एक जैसी नहीं है। जैसे कई बार हम लोग इंसान की किसी जानवर के साथ या किसी पेड़ के साथ या किसी नॉन लिविंग थिंग के साथ तुलना कर देते हैं, उसे हम लोग मेटामॉर्फिकल कंपैरिजन बोलते हैं, जहाँ पे दोनों चीज़ें जो हैं वो दूर दूर तक एक जैसी नहीं होती। He has created the image of a woodcutter striking hard at the root of tree in order to uproot it. यहाँ पे उसने किस चीज़ के साथ हमारे दिल और आध्यात्मिक कमज़ोरी का कंपैरिजन किया है? वुड कटर। वुड कटर एक ऐसा पक्षी है जो पेड़ों के अंदर अपनी चोंच से छेद कर देता है, पेड़ों को काट देता है अपनी चोंच के अंदर से। तो वहाँ पे उसने वुड कटर की एक ऐसी तस्वीर पेश की है जो कि अपनी चोंच से एक पेड़ की जड़ के नीचे खुदाई कर रहा है ताकि वो उस पेड़ को जड़ से उखाड़ फेंके। और यहीं पे पोइट ने हम लोगों के साथ या इंसान के साथ कैसा है इस वुड कटर का उस ट्री के जड़ के साथ कंपैरिजन किया है, उसी प्रकार से पोइट चाहता है कि जिस प्रकार से वो वुड कटर जो है वो उस पेड़ की जड़ को काट रहा है, उसी प्रकार से भगवान हमारे अंदर ऐसी ताकत दे कि जो हमारे अंदर की गरीबी, आध्यात्मिक कमज़ोरी को जड़ से ख़त्म कर दे, जैसे कि उस पेड़ को जो वुड कटर है वो जड़ से उखाड़ रहा है। This removal of weakness will give him strength to bear joys and sorrow lightly and with equanimity. और वो कहता है कि जब पोइट कहता है कि जब वो इस कमज़ोरी को ओवरकम कर लेगा, इस कमज़ोरी को ख़त्म कर लेगा अपने अंदर, उस समय उसके अंदर ऐसी ताकत आ जाएगी कि जो इस बात को समझ जाएगी कि सुख और दुख, जीवन और मृत्यु, हार और जीत जो है वो ज़िंदगी का हिस्सा है। किसी की भी लाइफ जो है वो सेम लेवल पे नहीं चल सकती, हर एक इंसान की लाइफ में अप्स एंड डाउन आएँगे। और जब पोइट इस स्ट्रेंथ को हासिल कर लेगा, जिस स्ट्रेंथ के बारे में वो गॉड से कह रहा है कि उसके अंदर स्ट्रॉन्ग विल पावर हो जाए और वो अपने अंदर से बुराइयों को जड़ से ख़त्म कर ले, उस समय पोइट ये समझ आएगा कि सुख और दुख ज़िंदगी का हिस्सा है। और ना तो वो सुख में ज़्यादा खुश होगा, ना दुख में ज़्यादा दुखी होगा। वो एक संतुलन में रह के ज़िंदगी जिएगा और वो ये सोचेगा कि अगर सुख ज़िंदगी का हिस्सा है तो दुख भी ज़िंदगी का हिस्सा है। इस प्रकार से वो एक संतुलित ज़िंदगी जी पाएगा। और जहाँ पे पोइट ये ताकत के अपने लिए मांग रहा है, वहीं पे पोइट इस ताकत को दुनिया के हर इंसान के लिए भी चाहता है।
Coming on to next stanza. तो पहले स्टैंजा में हम लोगों ने देखा उसने दो चीज़ों की डिमांड की। पहली कि उसके अंदर से बुराई को, बुरे विचारों को, बुरी भावनाओं को भगवान ख़त्म कर दे, अच्छाइयों को भर दे। और दूसरी चीज़ ये कि भगवान उसके अंदर ऐसी ताकत दे दे कि वो संतुलन में रह के सुख और दुख को सहना सीख जाए। अब देखते हैं नेक्स्ट स्टैंजा में पोइट किस चीज़ के बारे में भगवान से डिमांड करता है। Give me the strength to make my love fruitful in service, give me the strength never to disown the poor or bend my knees before insolent might. The poet prays to God to give him strength to serve the poor. इस स्टेंजा में जो वो पहली चीज़ भगवान से ताकत मांग रहा है वो है कि भगवान उसको ताकत दे कि वो मजबूर गरीब लोगों की हेल्प कर सके, वो बिना किसी स्वार्थ के। एक तो हम लोग किसी की हेल्प करते हैं, उसके बाद हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि वो हमें thank करे, दूसरों को जाके बताए। बट पोइट ये चाहता है कि वो जिस ताकत को भगवान से मांग रहा है, वो जो भी किसी की हेल्प के लिए करे वो निस्वार्थ हो, उसके एवज़ में वो किसी प्रकार की प्रशंसा की एक्सपेक्टेशन नहीं रखता है। He prays to God to make his love fruitful by serving the poor. वो चाहता है कि वो अपनी सेवाओं को और ज़्यादा फलदायी, और ज़्यादा बेहतर और और ज़्यादा निस्वार्थ बना ले, गरीबों की मदद करके, मजबूर लोगों की, बेसहारा लोगों की मदद करके। He wants to have the courage to help the poor. वो चाहता है कि उसके मन में अमीर और गरीब का कोई फ़र्क ना हो और उसके अंदर हिम्मत हो गरीब लोगों को अपनाने की, गरीब लोगों को गले लगाने की और निस्वार्थ भावना से गरीब लोगों की मदद करने की। In other words, he wants to make his service fruitful with love. और दूसरे शब्दों में ये कहना भी गलत नहीं होगा कि पोइट जो है इस स्टेंजा के अंदर ये चाहता है कि वो प्यार से गरीब लोगों को अपनाए, उनको गले से लगाए और उनकी निस्वार्थ रूप से भावना, अ, सेवा करे। He wants that he should be humble enough to serve the poor and raise his mind above daily mundane activities. वो चाहता है कि भगवान उसको ऐसी ताकत दे कि वो छोटी भावनाओं से ऊपर उठ सके, वो छोटी सोच से ऊपर उठ सके और गरीब लोगों को दिल से गरीब लोगों की मदद कर सके और उसके अंदर इतनी निम्रता हो कि वो किसी को भी अपने से छोटा ना समझे। और उसके साथ साथ वो ये भी चाहता है उसके अंदर इसलिए निम्रता हो कि वो कभी ये ना सोचे कि वो दूसरों की हेल्प कर रहा है, वो ये सोचे कि भगवान उसके ज़रिए दूसरों की हेल्प कर रहा है। क्यों? क्योंकि वो तो खुद भगवान से इन चीज़ों के लिए प्रार्थना कर रहा है। इसीलिए वो चाहता है कि वो निम्रता अपने अंदर रखे कि कभी इन ताकतों के उनके अंदर, उसके अंदर आने से उसके अंदर घमंड ना आ जाए कि वो गरीबों की हेल्प कर रहा है। इसीलिए वो भगवान के आगे प्रार्थना कर रहा है कि उसको निम्रता भी प्रदान करे कि वो हमेशा इस चीज़ को महसूस करता रहे कि वो जो भी दूसरों को दे रहा है वो खुद का नहीं है, वो भगवान से मांग कर दूसरों को प्रदान कर रहा है। He wants to face the insolent might and rude people with courage. वो चाहता है कि वो ताकतवर लोगों को और जो लोग दूसरों को इंसल्ट करते हैं, दूसरों को दबा के रखना चाहते हैं, वो उनके आगे झुके ना, उनके आगे हिम्मत से उनका सामना करे। He does not want to bend his knees before the people who are rude and proud. वो चाहता है कि भगवान के अलावा वो किस, किसी इंसान के आगे, किसी ताकत के आगे कभी ना झुके और उसका सर केवल और केवल भगवान के आगे ही झुके प्रार्थना के लिए। और जो लोग रूड हैं, जो लोग घमंडी हैं, उनका सामना वो हमेशा हिम्मत से करे। तो इस प्रकार से हम लोग देख सकते हैं कि फर्स्ट स्टैंजा में जो पहली चीज़ उसने पोइट ने मांगी, पहली चीज़ मांगी थी पोइट ने उसके अंदर से बुराइयों और बुरे विचारों को ख़त्म करना। दूसरी चीज़ मांगी थी उसके अंदर अच्छाइयों और अच्छे विचारों को भरना। तीसरी चीज़ सुख दुख को बराबर समझना। और इस पैराग्राफ में चौथी चीज़ उसने मांगी कि वो निस्वार्थ रूप से गरीब लोगों की मदद करना चाहता है। पांचवी चीज़ उसने ये मांगी कि वो हमेशा निम्रता के साथ दूसरों की हेल्प करे। और फिफ्थ चीज़ ये मांगी कि उसके अंदर इतनी हिम्मत हो, उसके अंदर इतनी हिम्मत हो कि वो हमेशा
ਹੈ ਨਹੀਂ ਉਹ 'ਚ ਚਾਰਜਰ।
भग वो हमेशा भगवान के अलावा किसी और इंसान के आगे ना झुके। तो दो स्टेंजास के अंदर पोइट ने इन चीज़ों की डिमांड की है भगवान से। तो coming on to the third stanza, give me, give me the strength to raise my mind high above daily trifles and give me the strength to surrender my strength to thy will with love. तो लास्ट और थर्ड स्टेंजा के अंदर पोइट किन चीज़ों की डिमांड कर रहा है, देखिए। In this stanza the poet prays to God to raise his head above the daily trifles. Poet चाहता है कि भगवान उसको इस चीज़ की ताकत प्रदान करे कि वो छोटी-छोटी सोच या छोटे-मोटे जो कारण है जिनके कारण हम लोग आपस में लड़ते झगड़ते हैं, उन छोटे-मोटे कारणों से ऊपर उठ सके। ट्रिफल्स होता है छोटे-मोटे कारण जिनके कारण हमारी डे टू डे लाइफ में हम लोग एक दूसरे से लड़ते हैं। Here the daily trifles means unimportant and irritating events which are caused by narrow mindedness and which take place every day.
Which take place every day. यहाँ पे डेली ट्रिफल्स का मतलब वो गैर ज़रूरी चीज़ें जो हमारी सोच को छोटा कर देती हैं और जो हम लोगों को आपस में इरिटेशन, जेलसी, ईगो और लड़ाई जैसे कारणों का कारण बनती है और ऐसी चीज़ें हमारी लाइफ में, डे टू डे लाइफ में हम लोग अक्सर देखते हैं। He wants to raise above all those mean activities which would never give him real happiness. Poet चाहता है कि वो इन सभी छोटी सोच से ऊपर उठ सके ताकि वो सच्ची खुशी का आभास कर सके। अब हम लोग कहेंगे सच्ची खुशी कैसी? हम लोग अक्सर देखते हैं, हम लोग कहते हैं कि वो कितना खुश है, बट जब हम लोग गहराई से या नज़दीकी से उस इंसान को देखते हैं तो हम लोग देखते हैं कि उस इंसान की जो चेहरे की खुशी है वो दिखावा है, अंदर से वो इंसान भी हमारे जैसा ही, वो इंसान भी हमारे जैसा ही दुखी है। तो इस प्रकार से हम लोग देख सकते हैं कि पोइट किस प्रकार से सच्ची खुशी को अपने अंदर महसूस करना चाहता है। तो पोइट चाहता है कि वो सच्ची खुशी को तब महसूस करे जब वो अपने अंदर से हर छोटी, घटिया और नैरो माइंडेडनेस सोच को ख़त्म कर दे। The poet prays for strength to emphasize the fact that God is all powerful and the source of all strength. Poet चाहता है कि इन सभी ताकतों के बाव उसके अंदर आ जाने के बावजूद भी वो कभी इस चीज़ को ना भूले कि भगवान इस दुनिया की सर्वशक्तिमान ताकत है और वही इस दुनिया में हर जीवन का और हर ताकत का स्रोत है और जितनी भी ताकतें हम लोगों को या जितनी भी क्वालिटीज़ हम लोगों को मिलती हैं वो भगवान के द्वारा ही हमें प्रदान की जाती हैं। इसीलिए पोइट चाहता है कि वो इस चीज़ को कभी भी अपने अंदर से ना भूले कि इन ताकतों के आ जाने के बाद कि ये सारी ताकतें जो हैं उसको भगवान के द्वारा प्रदान की गई हैं। He loves he loves to work according to the will of God. वो चाहता है कि वो भगवान की मर्ज़ी के मुताबिक काम करे, यानी कि वो इस चीज़ से भली भांति ज्ञात है कि वो इस चीज़ से भली भांति ज्ञात है कि इस दुनिया में जो भी होता है वो भगवान की मर्ज़ी के मुताबिक होता है और वो चाहता है कि वो भी जो मर, जो करे वो भी भगवान की मर्ज़ी के मुताबिक ही करे। So we can say that the poet ends the poem paradoxically by praying for strength to surrender himself before the will of God. तो एंड में पैराडॉक्सिकली, पैराडॉक्सिकली अजीबो गरीब तरीके से, इन सभी ताकतों को हासिल करने के बावजूद भी अंत में पोइट इस चीज़ के लिए प्रार्थना कर रहा है कि इन सभी ताकतों को उसके अंदर आ जाने के बावजूद भी भगवान उसको ऐसी ताकत दे कि वो कभी भी अपने आप को भगवान से ऊपर ना समझे, वो अपने आप को दूसरे इंसानों के ऊपर ना समझे। और पोइट चाहता है कि वो हमेशा भगवान की मर्ज़ी के आगे झुका रहे और हमेशा उसके अंदर ये विचार रहे कि उसको जो भी मिला है वो भगवान के द्वारा ही प्रदान किया गया है। और पोइट ये चाहता है कि इसी प्रकार से वो जो स्ट्रेंथ्स जो स्ट्रेंथ्स पोइट को भगवान के द्वारा दी जाएँगी, वो ही सारी स्ट्रेंथ जो पोइट है चाहता है कि वो सारी की सारी स्ट्रेंथ जो है भगवान हर एक, वो सारी की सारी स्ट्रेंथ जो है पोइट भगवान भगवान हर एक इंसान को भी प्रोवाइड करे। यानी कि पोइट चाहता है कि जिन गुणों से वो अपने आप को बेहतर बनाना चाहता है, वो चाहता है कि दुनिया का हर इंसान भी के अंदर भी भगवान उन गुणों को प्रदान करे ताकि वो इंसान भी बेहतर इन, दुनिया के हर इंसान जो है वो बेहतर इंसान बन सके। और भग पोइट इन चीज़ों के लिए भगवान से प्रार्थना कर रहा है और वो चाहता है कि वो हमेशा भगवान से प्रार्थना करता रहे ताकि कभी भी उसको अपनी इन ताकतों के ऊपर घमंड ना हो और वो हमेशा ये समझे कि वो जो भी दूसरों को दे रहा है या भगवान ने उसको जो भी दिया है वो भगवान के द्वारा दी गई चीज़ है, वो उसने खुद उसको नहीं मिली है। और इस प्रकार से वो हमेशा डाउन टू अर्थ और निम्रता से भरा रहेगा और उसके अंदर ईगो, जेलसी, प्राइड जैसी बुरी भावनाएँ नहीं आएँगी। In the end, conclusion, to conclude, we can say that through this poem the poet has prayed to God to grant him those qualities which will make him a better human being. Poet इस पोइम के अंदर उन गुणों के लिए भगवान के अंदर प्रार्थना करता है जिन गुणों से वो एक बेहतर इंसान बन सके। कौन कौन से गुण हैं? बुरी भावनाओं का उसके अंदर से ख़त्म होना, अच्छी भावनाओं का सेकंड, अच्छी भावनाओं का उसके अंदर आ जाना, थर्ड सुख और दुख को बराबर समझना, फोर्थ गरीबों को निस्वार्थ रूप से मदद करना, फिफ्थ किसी भी ताकतवर इंसान के आगे नहीं झुकना, फिफ्थ छोटी मोटी सोच से ऊपर उठना, लड़ाई झगड़ों के कारणों से ऊपर उठना, सिक्स्थ ये मान के चलना कि जो भी हम लोगों की लाइफ में हो रहा है वो भगवान की मर्ज़ी के मुताबिक हो रहा है। और सेवन्थ लास्ट कि भगवान के सामने आत्मसमर्पण करना, भगवान के सामने हमेशा झुके रहना। तो वो इन सात क्वालिटीज़ को भगवान से मांग रहा है और वो इन सात क्वालिटीज़ को, सात गुणों को इसलिए मांग रहा है ताकि वो एक बेहतर इंसान बन सके। इंसान कहना और इंसान बनने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। हम लोग अपने आप को इंसान तभी कहेंगे जब हमारे अंदर ऐसी क्वालिटीज़ डेवलप हो जाएंगी जैसी पोइट ने डिमांड की है। But he is different from us in the way he wants all the strength, not only for himself but also for all the human beings of the world. But poet हम लोगों से थोड़ा सा अलग है। कैसे? कि अक्सर हम लोग भगवान के पास अपने लिए ही चीज़ें मांगते हैं। हम लोग कहते हैं मेरे पास ये चीज़ हो, मेरे साथी के पास ये चीज़ ना हो। बट पोइट चाहता है कि जिन क्वालिटीज़ के बारे में पोइट अपने लिए जिन क्वालिटीज़ को भगवान से मांग रहा है, वो चाहता है कि दुनिया के हर एक इंसान को भी भगवान इन क्वालिटीज़ को प्रोवाइड करे ताकि so that we all can become better human beings, ताकि हम सब लोग बेहतर इंसान बन सके and this world can become a better place to live in it. और ये दुनिया एक बेहतर जगह बन सके जहाँ पे हम सब लोग मिलजुल के बिना किसी भेदभाव के, बिना किसी भेदभाव, ना जात पात का, ना धर्म का, ना जेंडर का, किसी प्रकार का, ना रंग का, किसी प्रकार के बिना किसी भेदभाव के हम लोग एक साथ रह सके। यानी कि जिस दुनिया की कल्पना भगवान ने इस दुनिया को और हम इंसानों को बनाते वक्त की थी, भगवान चाहता है कि सॉरी पोइट चाहता है कि भगवान हम सब लोगों को ये सारे गुण दे और हम लोग भगवान का उस वैसी दुनिया की रचना करना जहाँ पे सब लोग मिलजुल के रहे, उस सपने को हम लोग साकार कर सकें। तो that's all for today's video. Thanks for watching the video. Don't forget to subscribe my channel, click on the bell icon to get the latest updates. और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर कीजिए।